नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे अडानी इंटरप्राइजेज स्टॉक के बारे में। इस समय देखें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में सेवन परसेंट के आसपास की गिरावट दिखी और इस गिरावट के कारण क्या थे, आई होप कि अब तक तो आप सभी लोग अवगत हो ही गए होंगे कि अमेरिकन इन्वेस्टर को समन भेजा गया। इसके जो निवेशित लोग हैं, जो इंस्टीट्यूशनल बायर हैं, उनको कि अडानी ने जो एलिगेशन लगा उसको लेकर के क्या क्लियरिफिकेशन दिया। हालांकि अडानी की तरफ से ये बयान आया कि वो इस बात से अवगत नहीं थे। यहाँ देखिए टू टू थ्री जीरो का प्राइस ट्रेड कर रहा है, जो कि काफ़ी वीक हो चुका है। इसी निगेटिव न्यूज़ के बीच में एक पॉजिटिव न्यूज़ भी आई, जहां कंपनी देखेंगे ज्वाइंट वेंचर है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का और लगभग 200 करोड़ फंड रेज कर लिया है डाटा सेंटर नोएडा और उसके साथ ही चेन्नई के लिए, जो कि एक बड़ी खबर रही है। इसके साथ ही आगे देखेंगे तो आगे पाएंगे किसी प्रकार के कॉमन न्यूज़ जो 200 करोड़ का फंड रेज करा है उसको लेकर के न्यूज़ ट्रेंड होते हुए दिख रहा है। डिलीवरी देखेंगे तो काफ़ी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में नॉमिनल डिलीवरी दिखी और इस प्रकार के न्यूज़ ट्रेंडिंग पैनिक इस स्टॉक में पहले भी हमने देखा है। थ्री मंथ के रिटर्न तो अभी भी पॉजिटिव दिख रहे हैं, लेकिन वन मंथ वन वीक और वन डे का रिटर्न निगेटिव हो चुका है। इस समय जो इंपॉर्टेंट जोन है टू टू सेवन जीरो के लेवल ब्रेकडाउन नहीं होने चाहिए। ये लेवल ब्रेकडाउन होता है तो काफ़ी पेनफुल हो सकता है और ऊपर के तरफ मिनिमम जो आपको इस समय वेट करना चाहिए टू थ्री सिक्स जीरो, जब तक इसके ऊपर की क्लोजिंग नहीं देता है रिवर्सल नहीं दिखेगा। मंडे को बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि सर क्रैश होते दिखेगा, तो आई डोंट थिंक सो कि क्रैश होते दिखेगा, तो इसके लिए बिल्कुल पैनिक नहीं होंगे। और यहाँ से रिवर्सल दिख सकता है, लेकिन डाउन ट्रेंड की बात करें तो टू थाउजेंड एटीन हंड्रेड तक के लेवल्स भी दिखेंगे, तो थोड़ा कॉशन रहने की ज़रूरत है। टू वन सेवन जीरो के नीचे आए तो अगेन एक फ्रेश शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है।